तो hey guys welcome back to my channel और आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ bridal eye makeup. सो ये देखिए, पहले ही सेटअप पूरा मैंने कर लिया है और ये रोजेज़ हैं जो कि हेयर स्टाइल में लगने। तो मैं हेयर स्टाइल आपको इस वीडियो में बता दे रही हूँ, बिल्कुल सिंपल सी हेयर स्टाइल मैंने की है क्योंकि ब्राइडल हेयर स्टाइल है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है। सो ये देखिए, और ये मेरी भतीजी है जिसका मैंने ब्राइडल मेकअप किया था। सो हेयर स्टाइल में ज़्यादा कुछ नहीं किया है, बहुत सिंपल सा हेयर स्टाइल है because मांग टीका इतना ज़्यादा हैवी था कि वो पूरे हेयर स्टाइल को कवर कर रहा था। सो यहाँ पे सिर्फ हेयर स्टाइल की मैंने ईयर टू ईयर पार्टिंग की है फ्रंट लुक के लिए और हल्की क्रिम्पिंग करवा दी है। सो ये देखिए, और बैकॉमिंग करती जा रही हूँ मैं, थोड़ा थोड़ा पार्ट लेके मैंने बैकॉमिंग की है। और इस वीडियो में मैंने सिर्फ आई मेकअप आपको बताया है because जब आप ब्राइडल मेकअप के लिए अगर आपको आई मेकअप पसंद आता है तो आप ब्राइडल मेकअप के लिए मुझे कमेंट करिएगा। सो मैं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने सिर्फ आई मेकअप इस वीडियो में दिखाया है आपको। सो ये देखिए आई मेकअप और हेयर स्टाइल। सो यहाँ पे मैंने अच्छे से बैकॉमिंग कर ली है और क्योंकि ब्राइडल है और इस पर हैवी चुन्नी टिकनी है लहंगे के साथ की, इसलिए हमें एक सपोर्ट देना पड़ रहा है। सो यहाँ देखिए, ये मैंने एक्सटेंशन अलग से एक बालों का बन होता है वो लगा रही हूँ मैं, और इसको बहुत अच्छे से बहुत अच्छे से टक करना है जिससे बिल्कुल भी हिले ना। और ये देखिए हमारा पूरा अच्छे से मैंने मांग टीका और बन को बना लिया है। और ये था फ्रंट लुक, बिल्कुल सिंपल सा फ्रंट लुक रखा है और पीछे एकदम नॉर्मल जूड़ा दिया है मैंने, बहुत ज़्यादा कुछ भी नहीं किया है जूड़े पे, सिर्फ उसके ही बालों को लेके डोनट लगा के एकदम सिंपल सा जूड़ा किया है। सो ये थी ब्राइडल की हेयर।
Then हम
स्टार्ट करते हैं मेरा आई मेकअप और फेस मेकअप। सो मेकअप के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर, because इनकी स्किन ड्राई थी तो बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगाया है, ये देखिए। और ये निविया का मॉइस्चराइज़र है जिसको मैंने बहुत अच्छे से आ, पूरे फेस पे अप्लाई कर दिया है। और साथ के साथ अब मैं आई मेकअप स्टार्ट करूँगी। सो अच्छे से मॉइस्चराइज़र को लगाने के बाद हम अपना आई मेकअप स्टार्ट करेंगे, जिससे मॉइस्चराइज़र को थोड़ा सा टाइम मिल जाए एब्जॉर्ब होने के लिए। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आई मेकअप। सो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम लगा देंगे टेप, जिससे बिल्कुल भी मेकअप आई मेकअप हमारा फॉल आउट ना हो। और यहाँ पे मैंने लिया है ट्रांजिशन कलर। सो यहाँ मैंने बहुत लाइट डार्क ब्राउन कलर लिया है, लाइट ब्राउन कलर सॉरी, उससे हम क्रीज लाइन बना लेंगे। और आप देख रहे हो इस इसका मैंने हल्दी मेकअप भी डाला है, जिसने भी वो मेकअप नहीं देखा है जाके देख सकते हो। सो उसमें मैंने बहुत डिफरेंट आई मेकअप बताया है इन्हीं के ऊपर, क्योंकि इनका हल्दी मेकअप था, सो इनके ही ऊपर मैंने आई का बहुत डिफरेंट मेकअप किया है। और because ये ब्राइडल है सो ये बिल्कुल डिफरेंट मेकअप है ब्राइड के लिए।
और यहाँ पे।
सो, यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर लिया है और आप देख रहे हो मैंने कितने हल्के हाथों से उसको ब्लेंड कर रही हूँ।
eye makeup के लिए मैंने मिस्ट्री क्वीन ये आई पैलेट ली है। सो बहुत अच्छी पिगमेंटेशन है, बहुत अच्छे कलर हैं इसके और पिगमेंटेड है कलर सारे।
बहुत लाइट ब्लेंड करना है और अच्छे से ब्लेंडिंग करनी है।
सो उसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करनी है। देखिए मैं पूरा टाइम ब्लेंडिंग में दे रही हूँ, जिससे जो भी हमारा कलर है वो बिल्कुल भी केकी ना दिखे या बिल्कुल लाइंस ना दिखे, उसमें ब्लेंड दिखे मेकअप। सो यहाँ पे और इस तरह से आप पाँच छः ब्रशेस हमेशा अपने हैंड में रखें, जब जिस समय जिस ब्रश की नीड हो उसको यूज़ करें और क्लीन करने के बाद ही हमेशा आप ब्रश में आईज मेकअप में यूज़ करें। कितना भी ब्रश क्लीन हो बट आप उसको अच्छे से क्लीन कर लें, उसके बाद ही यूज़ करें। Because एक दिन पहले इनका ही हल्दी मेकअप था तो सारे ब्रशेस इन्हीं के मेकअप के में यूज़ हुए थे। सो, उसके बाद भी मैं क्लीन कर रही हूँ और अभी मैंने थोड़ा सा डार्क ब्राउन की कलर लिया है, लाइट ब्राउन से डार्क ब्राउन की तरफ गई हूँ और ये देख सकते हो आप इसकी बहुत छोटी आइज़ हैं, बहुत छोटी आइज़ थी ये ये देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ आपको, बहुत छोटी आइज़ थी। सो अभी मैं कट क्रीज कर रही हूँ। सो ये फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैंने क्रीज को कट किया है। यहाँ देखिए मैंने ब्रश को चेंज कर लिया है और फ्लैट ब्रश की हेल्प से हम कट क्रीज कट क्रीज करेंगे, जिससे बहुत शार्प क्रीज लाइन कट हो। और ये देखिए बहुत अच्छे से पेशेंस के साथ आपको लाइन को कट करना है, क्रीज लाइन को कट करना है। और उसके बाद ये देखिए अच्छे से क्रीज होने के बाद, कट क्रीज होने के बाद पाउडर डैपिंग कर दे रही हूँ मैं। सो यहाँ पे पाउडर सेटिंग हो गई है और अभी हल्का सा मैंने पिंक कलर ऊपर से ब्लेंड किया है डार्क ब्राउन के बाद। और यहाँ मैंने गोल्डन आई शेडो फिल कर दिया है, जो भी हमने कट क्रीज करी थी उस पर गोल्डन कलर का आई शेडो फिल किया है। और यहाँ मैं थोड़ा सा मैटी लुक दूंगी पूरे eye makeup पे, क्योंकि जो मैंने हल्दी मेकअप किया था वो बहुत ग्लिटरी था। सो यहाँ मैंने मैटी मेकअप किया है और अभी मैं लगा रही हूँ जेल काजल। सो ये क्रायलॉन का जेल काजल है और उसको मैं बहुत पेशेंस के साथ अप्लाई कर रही हूँ, because ये ब्राइड है, रियल ब्राइड है, तो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है। सो यहाँ जो भी रियल मेकअप आप करें तो बहुत पेशेंस के साथ करें, बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, because ये चीज़ें ऐसी होती हैं, लाइनर है हमारा, मस्कारा है, जो कि अगर एक बार बिगड़ जाता है तो बहुत मुश्किल होता है ठीक करना। सो आप बहुत पेशेंस के साथ मेकअप करें और आप देख सकते हो eye makeup जैसे जैसे होता जा रहा है, फिनिशिंग होती जा रही है, कितना सुंदर दिखता जा रहा है। और आप देख रहे हो मेकअप का फाइनल लुक। अभी बारी है आईब्रो फिल करने की। सो यहाँ मैंने वैक्स लिया है, उसके बाद मैं काजल ले रही हूँ।
ब्राउन कलर का और ये देखिए आईब्रो।
आईब्रोज़ भी इन्हेंस हो गई हैं और साथ के साथ मैंने आईलैशेस को भी लगा दिया है। आईलैशेस लगाने के बाद आप देख सकते हो आई मेकअप कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है और साथ के साथ मैं यहाँ पे फेस का भी मेकअप करती जा रही हूँ because मेरा आई मेकअप हाफ़ कंप्लीट हो गया है क्योंकि अभी मुझे under eye area, under eyes पे भी वर्क करना है। सो यहाँ मैंने प्राइमर अप्लाई कर दिया है फेस पे, जिससे कि फेस भी प्रेप होता चले, स्किन भी प्रेप होती चले आई मेकअप के साथ, क्योंकि 90 परसेंट हमारा आई मेकअप कंप्लीट हो गया है। Then अच्छे से प्राइमर को अप्लाई करने के बाद हम यूज़ करेंगे।
Then मैंने अप्लाई किया है आ, काजल। तो काजल लगाने के बाद पहले हम अप्लाई करेंगे काजल और फिर उसको जेल लाइनर से फिल कर देंगे। सो यहाँ ये देखिए काजल को मैं अप्लाई कर रही हूँ और ये जेल काजल अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद हम लिक्विड काजल से उसको लॉक कर देंगे। और ये देखिए बहुत पेशेंस के साथ आपको जो भी काजल, मस्कारा, आप लाइनर जो भी यूज़ कर रहे हो बहुत पेशेंस के साथ लगाएँ। सो यहाँ अप्लाई हो रहा है और यहाँ हमारा कंप्लीट होता है आई मेकअप। सो क्योंकि आइज़ को बड़ी दिखाने के लिए मैंने वाइट काजल का भी यूज़ किया था इसकी आइज़ पे। सो अगर मेकअप आपको अच्छा लगा हो और मैं इसका फुल मेकअप वीडियो भी डाल दूँगी अगर आपको आई मेकअप अच्छा लगा हो। और इसकी मेकअप का बहुत ज़्यादा बहुत प्यारा मेकअप लगा था। और ये हमारी आइज़ मेकअप देखिए पूरी ऑल ओवर कंप्लीट हो गई है। एंड लास्टली मैंने इसमें थोड़ा सा ग्लिटर लगाया था गोल्डन कलर का और ये था मेरा पूरा ब्राइडल मेकअप। सो ये देखिए कैसी लग रही है। और ब्राइडल मेकअप अगर आपको देखना है पूरा तो आप मुझे कमेंट करिएगा। यहाँ मैंने उसकी कुछ पिक्स लगा दी हैं और मेकअप बहुत लॉन्ग लास्टिंग था, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ था। आपको मेकअप कैसा लगा है ज़रूर बताइएगा और थोड़ा सा भी मेकअप अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए।